Hello everyone, I welcome all of you back on my channel which is EduInfily, and today I'm going to talk about new pension system. और NPS में भी मैं एक ऐसे सेक्शन की बात करूंगा जो जनरली कंफ्यूजिंग है और वो इनकम टैक्स पर्पस के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है हमें जानना। उस सेक्शन का नाम है 80CCD2। 80CCD2 section जो है बेसिकली एम्प्लॉयर के कंट्रीब्यूशन की बात करता है। तो हमें यहाँ ये भी क्लियर होना चाहिए कि इस सेक्शन का सेल्फ एम्प्लॉयड और एम्प्लॉय के खुद के कंट्रीब्यूशन से कोई लेना देना नहीं है। तो इससे पहले कि हम आगे जाएं और 80CCD2 सेक्शन की कुछ कैलकुलेशन को समझें, दो सवालों के जवाब आपके पास होना जरूरी है। और पहला सवाल ये है कि क्या आपका एम्प्लॉयर आपके NPS Account में विदाउट सीलिंग लिमिट कंट्रीब्यूट कर सकता है? आंसर है यस, यानी आपका एम्प्लॉयर का कोई सीलिंग लिमिट नहीं है, वो चाहे जितना पैसा अपनी तरफ से आपके NPS Account में कंट्रीब्यूट कर सकता है। लेकिन दूसरा सवाल ये आता है कि जो कंट्रीब्यूशन आपका एम्प्लॉयर आपके NPS Account में अपनी तरफ से कर रहा है, क्या वो पूरा का पूरा कंट्रीब्यूशन टैक्स फ्री है? जवाब है ना। और यही 80CCD2 सेक्शन का काम एक्चुअली चालू होता है, जो आपको ये बताएगा कि किस लिमिट तक आपके एम्प्लॉयर के कंट्रीब्यूशन आपकी सैलरी में नहीं जोड़े जाएंगे। यानी एक लिमिट तक ही एम्प्लॉयर के कंट्रीब्यूशन टैक्स फ्री हैं, उसके बाद एम्प्लॉयर के कंट्रीब्यूशन टैक्सेबल हो जाते हैं। अब आगे हम बढ़ते हैं और जानते हैं कि किस तरीके से कैलकुलेशंस की जाती हैं। देखिए, कैलकुलेशन करने के लिए आपको इस सेक्शन के लिए दो तरह के एम्प्लॉयज में सेक्शन को बांटना होगा। Number one central government employees और number two other than central government employees. तो मैं पहला केस ले रहा हूं other than central government employees का। तो मान लीजिए किसी की सैलरी, जिसे आप बेसिक प्लस डीए कहेंगे NPS की कैलकुलेशन के लिए, एक फाइनेंशियल ईयर में 10 लाख रुपए है, राइट। तो रूल ये कहता है कि डिडक्शन बेसिक प्लस डीए का मैक्सिमम 10% मिल सकता है। तो यानी 10 लाख का 10% हो गया 1 लाख रुपए। मान लीजिए एम्प्लॉयर ने अपनी तरफ से उस फाइनेंशियल ईयर में कंट्रीब्यूट किए 1.5 लाख रुपीस। तो हम करेंगे कैसे कि पहले हम उस 1.5 लाख रुपीस को एम्प्लॉय की सैलरी में ऐड कर देंगे, राइट। तो हमने एम्प्लॉय की सैलरी में जोड़ दिए 1.5 लाख रुपीस। अब हमें पता है डिडक्शन मिलना है 10%, हमने अज्यूम की सैलरी 10 लाख, तो 10 लाख का 10% होता है 1 लाख, यानी उस 1.5 लाख रुपीस में से हम 1 लाख रुपए का डिडक्शन दे देंगे, राइट। तो अल्टीमेटली जो रिमेनिंग 50,000 रुपीस है वो उस एम्प्लॉय के लिए उसी साल में टैक्सेबल हो जाएगा। यानी अब आपको इस समझ में आया होगा कि other than central government employee 10% तक जो कंट्रीब्यूशन है वो एम्प्लॉय के लिए टैक्स फ्री है, उसके ऊपर के कंट्रीब्यूशन अगर एम्प्लॉयर करता है तो वो उसी साल टैक्सेबल हो जाएंगे। अब मैं आगे बढ़ता हूं, सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज की बात आपसे करता हूं। सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज के लिए जो लिमिट है 10% वाली वो 14% है। एग्जांपल लेता हूं, मान लीजिए वही 10 लाख रुपीस सैलरी किसी सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय की है, राइट।
और यहाँ पे गवर्नमेंट दो लाख रुपए कंट्रीब्यूट करती है किसी फाइनेंशियल ईयर में, राइट। तो दस लाख का अगर आप फोर्टीन परसेंट निकालेंगे, चौदह परसेंट निकालेंगे तो वो आता है एक लाख चालीस हजार रुपए। कंट्रीब्यूट गवर्नमेंट ने किया दो लाख, तो पहले दो लाख जोड़ना है, फिर डिडक्शन देना है वन लाख फोर्टी थाउजेंड रुपीज का। तो इसका मतलब यह है कि अल्टीमेटली एक लाख चालीस हजार रुपए तक का डिडक्शन मिल गया और जो बाकी का बचा हुआ साठ हजार है आपको उसी साल उस सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय की सैलरी में जोड़ना है। तो मुझे लगता है कि अब आपको ये क्लैरिटी आई होगी कि 80CCD(2) सेक्शन एम्प्लॉयर के कॉन्ट्रीब्यूशंस की बात करता है। वो हमें ये बताता है कि एम्प्लॉयर के कंट्रीब्यूशन कहां तक टैक्स फ्री हैं, उसके ऊपर जो होंगे वो टैक्सेबल हो जाएंगे, राइट। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक नॉलेज के लिए पहुंचाएं। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद।